इस लेक्चर इस पावरेड बाई बेयार सियम वहील हरियाना इस से पहले लेक्चर में हमने राफ्ट फाउंडेशन के बारे में टॉड की आ था लेक्चर में कंनेमट्पोक्स में स्टूडेंटन ने कहिए सर इन्टरलेटिड ड्राइंग्स dice तो आप description के अंदर drawing को भी add कीजिए तो अच्छे से समझाने के लिए अब इत्ती बड़ी drawing है तो हम section को लेंगे यहाँ पर देखिए section 5 है इस section 5 को and नीचे section 5 है cut किया हुआ है इसको हम आज discuss करेंगे section 5 and section 5 को हम discuss करेंगे अच्छे से and daily daily lecture के अंदर हम section ये discuss करेंगे आज हम section 5 5 के अंदर x1 a से आपका x6 सक तक discuss करेंगे देखिए यहाँ पर आपका x1 a है यहाँ पर आपका x1 है and end में जाके आपका x17 है तो चाहे वहाँ से देख लीजे यहाँ से देख लिए line wise यह ऐसा ही रहेगा तो यहाँ पर मैंने आपको pencil से मार्क कर दिया है क्योंकि upper drawing के अंदर show किया हुआ है जो यहाँ पर numbers दे रखें इसके बारे में show किया हुआ है तो मैं आपको दिखाता हूँ अच्छे से तो सबसे पहले आप देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ जो आपका lower mesh है जैसे हम जाल बोलेंगे lower mesh के अंदर आपका bottom के अंदर हमेशा रहेगा main bar and top में रहेगा आपका distribution bar and upper mesh के अंदर आपका उपर वाले जाल के अंदर रहेगा top में main bar and bottom में distribution bar now हम starting से चलेंगे जो आपका 22 number of steel bar है इसके अंदर 16 mm of steel use किया हुआ है 150 center to center spacing में and L आपका 250 mm मोड़ा हुआ है and इसकी length कुछ shape ऐसी रहेगी अब हम next आगे चलते हैं यह हमारा PCC है जो हमारा 100 mm रहता है again आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर 22 number of nosey use किया हुआ है and जो आपका dotted है यहाँ पर dotted आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ यहाँ पर आपको 22 number दिया हुआ है यहाँ पर 22 है तो through over यहाँ से लेके end तक यहाँ तक starting point से लेके end तक आपका 22 है जो की show कर रहा है same as main bar जो आपका distribution बार रहेगा top के अंदर जो है lower mesh में y16 150 center to center spacing रहेगी इसके अंदर यहाँ पर कुछ RL आपका upward है and यहाँ पर RL आपका downward है तो इसके बारे में हम discuss करेंगे next lecture के अंदर and all points के बारे में हम discuss करेंगे